अंशिका बेटा आवाज आ रही है?
हाँ भैया।
अंशिका आपको कुछ नहीं करना है बेटा, बस आज सुनना है मेरे को, ऑब्जर्व करना है कि मैं पढ़ाता किस तरीके से हूँ, ठीक है ना, किस तरीके से हमारी ऑनलाइन क्लास चल रही है, ठीक है। और कुछ भी ऑब्जर्व नहीं, हाँ अब अगर आपको समझ में ना आए तो टेंशन मत लेना, ठीक है, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये चैप्टर स्टार्ट करा दिया और मैं थोड़ा मिड में आ गया हूँ, तो बिल्कुल टेंशन मत लेना।
ओके भैया। ओके।
हाँ भाई, हाँ हाँ भाई, तो चैप्टर हमारा कौन सा चल रहा था जल्दी बताओ। चैप्टर हमारा चल रहा है Financial Market, है ना? हाँ भाई, चैप्टर कौन सा चल रहा है?
Financial market.
Very very good. अब fine, Very good.
Financial market.
अब अगर मैं Financial Market की बात करूं तो बेटा Financial Market कोई प्लेस नहीं है, है ना? मैंने बताया था जैसे मार्केट जनरली क्या होता है, market is a place where buyers and sellers come together, जहां बायर्स और सेलर्स आते हैं। यहाँ पे बायर्स और सेलर्स आते हैं, बट ये कोई प्लेस नहीं है, ये क्या है? लिंक है। क्या है ये? लिंक। बेटा ये कनेक्ट करता है दो लोगों को, वही बायर्स और सेलर्स, बट बायर्स और सेलर्स नहीं बोलते हम यहाँ पे, उनको क्या बोलते हैं? सेवर्स एंड बोरोवर्स। क्या बोलते हैं? सेवर्स एंड बोरोवर्स, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ बेटा financial market is not a place, rather it is a link between savers and borrowers. Savers कौन है? जिनके पास बेटा खूब पैसा है, सरप्लस ऑफ फंड्स। बोरोवर्स कौन है? जिनके पास डेफिसिट ऑफ फंड्स है, बेटा पैसे की कमी है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग बेटा किससे पैसा लेते हैं? जिनके पास ज्यादा पैसा उससे पैसा ले लेते हैं। किसको दे देते हैं मुझे बताओ? जिसके पास कम पैसा है। तो ये है क्या बेटा? ये लिंक है किसके बीच में? सेवर्स और बोरोवर्स के बीच में। तो financial market is nothing but a link between savers and borrowers, ठीक है ना, a link between those who have surplus of funds and those who are in need of money, that is deficit units. आगे चलें, फिर मैंने बताया था बेटा Financial Market, अगर मैं बात करूं ये पैसों का मार्केट है, है ना, फाइनेंशियल मतलब पैसे से रिलेटेड बात है ना। तो ये काम दो लोग करते हैं, तो बैंक करता है। बैंक में हम क्या करते हैं, अपने जाके पैसा रखवाते हैं, किसी को जरूरत होती है वो बैंक के पास लोन लेने आता है, तो बैंक क्या करता है, मेरे से पैसा लिया और दूसरे को दिया, यही तो काम करता है, है ना। बैंक मेरे को कम इंटरेस्ट देगा, उससे ज्यादा इंटरेस्ट लेगा, तो बीच का जो मार्जिन है बैंक अपने पास रख लेगा, ये बैंक का बिजनेस है। तो बैंक भी Financial Market का ही पार्ट होता है, ये बात ध्यान रखना। बट हम बैंक यहाँ पे इसलिए नहीं पढ़ रहे, रीजन है उसका क्योंकि वो हमने इकोनॉमिक्स के अंदर कवर अप कर लिया है, कॉमर्शियल बैंक और सेंट्रल बैंक वगैरह बैंकिंग के अंदर पढ़ लिया है, ये बात ध्यान रखना। हमें बेसिकली यहाँ पे स्पेशली Financial Market पे ही हम फोकस करेंगे, ठीक है। तो मैंने बोला था बेटा Financial Market के चार फंक्शन होते हैं, वो क्या क्या काम करता है हमारे लिए, अभी मैं आपको बताऊंगा, अभी आगे दिखाऊंगा अभी Financial Market है कहाँ, ठीक है। एक पर्टिकुलर प्लेस भी दिखा दूंगा ताकि आपको समझ में आने लगे। बट आप ये मत समझना कि Financial Market प्लेस होती है, कभी भी ये मत समझना, लिंक होता है, आपके समझाने के लिए बता दूंगा मैं वो। उसके बाद बेटा अगर मैं बात करूं फंक्शंस की Financial Market की, तो बेटा Financial Market हमारे सेविंग्स को क्या करता है, मोबिलाइज। मोबिलाइज का मतलब मूवमेंट में लेके आता है, सारी चीजें पढ़ा दी।
सिर्फ पांच दस मिनट का क्या दे रहा हूँ, रिविजन दे रहा हूँ ताकि समझ में आ जाए बात, है ना। तो हमारी सेविंग्स को क्या करता है, मोबिलाइज करता है। मोबिलाइज करने का मतलब एक से लेता है दूसरे को देता है, ठीक है। दूसरी बात, फैसिलिटेट प्राइस डिस्कवरी। जितने भी शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स के प्राइस है वो डिसाइड होते हैं इसी मार्केट के अंदर बाय the forces of, जल्दी बताओ, by the forces of demand and supply.
Demand and supply,
Very very good. उसके बाद ये क्या प्रोवाइड कराता है, liquidity to financial assets. Financial assets का मतलब होता है शेयर्स एंड बॉन्ड्स। बता चुका हूँ, सारी बातें याद भी करा रखी हैं। बेटा बेचने अगर है मेरे को, मेरे पास शेयर्स पड़े हैं, मैंने शेयर्स बेचने हैं, तो बेटा मैं कहाँ बेच सकता हूँ उसको, Financial Market के अंदर। अगर Financial Market नहीं होता तो बेटा मैं सेल नहीं कर पाता। तो it provides what, it provides liquidity to our financial assets, और हमारी ट्रांजेक्शन की कॉस्ट को भी कम करता है। कैसे कम करता है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन फ्री ऑफ कॉस्ट देता है हमें, ठीक है। अदरवाइज अगर Financial Market नहीं होता, वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने पे हमें पैसे खर्च करने पड़ते और हमारी कॉस्ट बढ़ जाती, ठीक है। बता रखा है, जल्दी जल्दी चल रहा हूँ। उसके बाद बेटा Financial Market मैंने आपको बताया था दो पार्ट में डिवाइडेड है, है ना, that is money market और Capital Market. सबसे पहले मैंने Money Market पिक करा था, मैंने बोला था बेटा Money Market क्या होता है, कोई भी पूछे what is money market. पहली बात तो Financial Market, Financial Market दो पार्ट में डिवाइडेड है, मनी और कैपिटल। पहले मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मनी की। बेटा money market short term funds का मार्केट है। कोई भी मार्केट है जहां पे शॉर्ट टर्म फंड्स की ट्रेडिंग होती है, किसकी, जल्दी बताओ, शॉर्ट टर्म फंड्स की ट्रेडिंग। शॉर्ट टर्म फंड्स का मतलब क्या है? हाँ भाई, what do you mean by short term funds? Short term funds,
Maturity period within one year.
which can be used up to one year.
हाँ वेरी गुड, जिसको आप एक साल तक के लिए यूज कर सकते हो। एक साल बेटा यूज करने के बाद आपको वापस करना पड़ेगा पैसा, ऐसा पैसा शॉर्ट टर्म फंड्स होता है। अरे फैन ऑन कर दें, एक सेकंड रुकना, ठीक है। हाँ भाई एक बात और, तो कंपनीज एक साल के लिए पैसा उठाती क्यों है, क्यों, क्या रीजन है एक साल के लिए पैसा उठाने का? बेटा अपनी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को मीट करना। ये लोग लिखा है यहाँ पे वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को, मैंने आपको पहले भी बताया है ना, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को मीट करना। What is working capital पिछले चैप्टर के अंदर पढ़ा के आ चुका हूँ, ठीक है। Excess of current assets over current liabilities, सारी बातें पढ़ाई थी आपको। उसके बाद फिर बच्चे मेरे से बोलते हैं सर आपने डेफिनेशन तो बता दी, बट ये दिखाओ तो Money Market है कहाँ, हमारी कंट्री के अंदर कहाँ स्प्रेड है। बेटा तो मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया कोई पर्टिकुलर प्लेस नहीं है जो मैं आपको दिखा दूं, है ना। तो जहां जहां पे ऐसा हो रहा है कि कोई भी पैसा ले रहा है दूसरे से एक साल के लिए और एक साल के अंदर जो वापस करना पड़ता है, वो Money Market का पार्ट बन जाता है। तो आप बोलो सर अगर आपने हमसे पैसा ले लिया एक साल के लिए और एक साल के अंदर वापस करा तो Money Market का पार्ट है? नहीं है। क्यों नहीं है बेटा? वो ऑर्गेनाइज नहीं है। जितना भी ऑर्गेनाइज सेक्टर है जिसकी रजिस्टर्ड है जो गवर्नमेंट के पास, समझ में आ रही बात, मेरी एक्टिविटीज को रजिस्टर करा दो सरकार के पास, वो भी Money Market का पार्ट हो जाएगा। ये बात ध्यान रखना। तो मैं सिर्फ फॉर्मल सेक्टर की बात कर रहा हूँ जिसकी एक्टिविटी सरकार के पास रजिस्टर्ड है, ठीक है भाई। तो पहला कौन सा है बताओ भाई, पहला इंस्ट्रूमेंट बताओ Money Market का, कॉल मनी। जल्दी बताओ बेटा कॉल मनी को कौन यूज करता है? अरीबा, कॉल मनी को कौन यूज करता है generally most of the time?
Bank.
Very good. कौन से बैंक्स? कॉमर्शियल बैंक्स, ठीक है ना बेटा। अगर पी एन बी को, पंजाब नेशनल बैंक को टेम्परेरी शॉर्टेज ऑफ कैश, देखो मार्क कर रखा है येलो से, क्या हो गई बताओ? Temporary shortage of cash. Temporary shortage of cash का मतलब बेटा एक दो दिन के लिए कैश की कमी पड़ गई, ठीक है। तो वो सीधा आर बी आई को फोन नहीं मिलाते कि सर हमें यहाँ पे पैसों की कमी पड़ रही है, आप दे जाओ। आर बी आई डांट देगा, ठीक है, कि एक दो दिन के लिए पैसे हम नहीं देते। तो ये क्या करते हैं बताओ भाई, ये कोई और bank for example H D F C, I C I C I, S B I, उसको कॉन्टेक्ट करते हैं और उनसे क्या करते हैं, एक दो दिन के लिए पैसा ले लेते हैं, ठीक है। और एक दो दिन जब पूरे हो जाते हैं, उनकी जो भी काम था उसको कंप्लीट करने के बाद उनका पैसा रिफंड करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ, उसको कॉल रेट बोलते हैं, मैंने बता दी थी बात आपको। तो ये किसका पार्ट? ये Money Market का पार्ट है। सर क्यों है Money Market का पार्ट? बेटा इसलिए Money Market का पार्ट क्योंकि यहाँ पे बैंक ने दूसरी बैंक से पैसा लिया है, ठीक है, कितने टाइम पीरियड के लिए? एक या दो दिन के लिए, which is less than one year. इसलिए हम इसको कहाँ पढ़ते हैं जल्दी बताओ? Money Market के अंदर। उसके बाद आता है बेटा ट्रेजरी बिल्स। ट्रेजरी बिल्स को शॉर्ट में हम टी बिल्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बताओ भाई? देखो लिखा है टी बिल्स, सारी चीज पढ़ा चुका हूँ, टी बिल्स। अब ट्रेजरी बिल्स की अगर मैं बात करूं तो बेटा ट्रेजरी बिल्स को इशू कौन करता है? आर बी आई। कौन इशू करता है? आर बी आई, ठीक है ना। अब आर बी आई की बात करूं तो आर बी आई क्यों इशू करता है बेटा? सरकार क्या करती है, सरकार को पैसे की जरूरत होती है। सरकार किसके पास जाती है? आर बी आई के पास, और बोलती है कि हमें पैसे दे दो। आर बी आई क्या करती है, रुक, बोलते हैं उनसे रुक जाओ, हम इकोनॉमी के अंदर टी बिल्स इशू करेंगे, उसको जनरल पब्लिक और कॉमर्शियल बैंक सब्सक्राइब करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो हमें पैसा देंगे, वो पैसा आर बी आई के पास आएगा तो आर बी आई उसको सरकार को दे देती है, है ना। फिर बच्चे मेरे से पूछते हैं सर हम लोग क्यों खरीदें ट्रेजरी बिल्स को आर बी आई से? बेटा इसलिए खरीदो because it is issued at discount but redeemed at par. ये डिस्काउंट पे इशू होते हैं और रिडीम किस पे होते हैं? पार पे। तो सौ रुपए का अगर एक टी बिल है तो आपको अस्सी रुपए में मिल रहा है वो। जब वापस करने जाओगे ना किसके पास? आर बी आई के पास, तो आर बी आई आपको सौ रुपए देगा, बीस रुपए का फायदा हुआ नहीं हुआ, है ना। इसलिए लोग खरीदते हैं और कॉमर्शियल बैंक भी खरीदता है। तो इसको Money Market में क्यों पढ़ रहे हैं? एक और क्वेश्चन बेटा, इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि जो आर बी आई है, जो सेंट्रल बैंक है, उसको आपका पैसा एक साल के अंदर वापस करना है, ठीक है। सर का कैसे पता? देखो यहाँ लिख रखा है मैंने मेच्योरिटी पीरियड, बताओ भाई चौदह दिन से लेके थ्री सिक्सटी फोर डेज का है, ठीक है। इस वजह से इसको कहाँ पढ़ रहे हैं हम? Money Market के अंदर। <clears throat> समझ में आ रहा है? हाँ भाई,
हाँ भैया।
बस जल्दी जल्दी चल रहा हूं मैं, ठीक है ना। कॉमर्शियल बिल्स, कॉमर्शियल बिल्स तो पढ़ते पढ़ते बेटा बुढ़ापा आ गया हम लोगों का। कॉमर्शियल बिल्स क्या है? B R and B P, bills of exchange, भूल गए? जब एक बिजनेस फर्म दूसरे बिजनेस फर्म से क्रेडिट पे सामान लेती है, उस टाइम कैश नहीं है उसके पास, तो वो क्या देते हैं बताओ भाई? एक बिल दे देते हैं which is a legal document, ठीक है। तो बेटा उसको भी हम Money Market का इंस्ट्रूमेंट मानते हैं। क्यों मानते हैं बेटा? इसलिए मानते हैं क्योंकि उसकी मेच्योरिटी डेट कितनी होती है? तीन महीने, which is ninety days, जिसमें तीन दिन का ग्रेस पीरियड भी मिलता है। ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं और उसको बैंक से हम डिस्काउंट करा सकते हैं, बहुत डिटेल में समझाया था। फिर मैंने बोला था बेटा सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कॉमर्शियल पेपर्स। गारंटी दे रहा हूं अभी अभी लिख के दे रहा हूं, कॉमर्शियल पेपर्स पे एक क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे वो केस स्टडी आए चाहे वो डायरेक्ट क्वेश्चन आए, कुछ भी आए, एक क्वेश्चन अभी बता रहा हूँ कॉमर्शियल पेपर्स पे गारंटी दे रहा हूँ पक्का आएगा, ये बात ध्यान रखना। कॉमर्शियल पेपर्स पे, कॉमर्शियल पेपर्स हैं क्या, मैंने आपको इसका एक नाम और बताया था, इसको ब्रिज फाइनेंसिंग बोलते हैं। जब किसी कंपनी के पास शेयर्स इशू करने के लिए पैसे नहीं होते, फ्लोटेशन कॉस्ट मीट करने के लिए पैसे नहीं होते, तो वो क्या करती है, इकोनॉमी के अंदर बेटा इशू करते हैं कॉमर्शियल पेपर्स। लोग खरीदते हैं, क्यों खरीदते हैं? Same reason, issued at discount but redeemed at par, ध्यान रखना, इसलिए हम लोग खरीद लेते हैं। और बेटे जब हम खरीदते हैं तो कंपनी के पास पैसा चला जाता है, कंपनी उससे क्या मीट करती है, अपनी फ्लोटेशन कॉस्ट। फ्लोटेशन कॉस्ट क्या होती है बेटा, शेयर्स को इशू करने में जो खर्चा आता है, प्रोस्पेक्टस, एडवर्टीजमेंट, ब्रोकरेज देना ब्रोकर्स को, ये सारे की सारी चीजें मीट करती है, शेयर्स इशू करती है, ठीक है। तो ये जो गैप था कि कंपनी शेयर्स इशू नहीं कर पा रही थी क्योंकि उसका पैसा नहीं था, उसको किसने फिल करा, उसको कॉमर्शियल पेपर्स ने फिल करा, इसलिए इसको ब्रिज फाइनेंसिंग बोलते हैं, ठीक है। Money Market में क्यों पढ़ रहे हैं, इसका मेच्योरिटी डेट कितनी है, पीरियड मेच्योरिटी बताओ भाई, मेच्योरिटी पीरियड कितना है, टू सेवेंटी डेज। उसके बाद मैंने आपको एक एग्जांपल दिखाया था कॉमर्शियल पेपर्स का, आगे चलते हैं। फिर मैंने बेटा सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट समझाया था। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बिल्कुल एफ डी की तरह, बट इसके अंदर एक डिफरेंस है, ठीक है। जो फिक्स्ड डिपॉजिट होते हैं वो generally more than one year होते हैं, एक साल से ज्यादा के होते हैं, बट जितने भी सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट होते हैं वो एक साल से कम के होते हैं, ये बात ध्यान रखना। बाकी सारे फीचर सेम है, यहाँ पे भी इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। बैंक आपको एक सर्टिफिकेट भी देता है उस चीज का, ठीक है। सारी बातें कर ली थी, ठीक है, आगे चले। हाँ भाई, आज हमें स्टार्ट करना है Capital Market से। अब सामने मेरी बात को जरा ढंग से सुनना, <clears throat> सामने देखो, देखो भाई दिख रहा है। <clears throat> मैं कह रहा हूं बेटा, मैंने आपको बताया था हम क्या पढ़ रहे हैं, जल्दी बताओ मुझे, चैप्टर का नाम बताओ। हाँ भाई,
Financial marketing.
Very good. Financial market कितने पार्ट में डिवाइडेड है? हाँ भाई जल्दी बताओ, टाइम नहीं है इतना। Financial Market कितने पार्ट में डिवाइडेड है? जीवांश,
दो।
Two parts.
Very good. कौन कौन?
Money market, capital market.
Very good. एक तो हमारे सामने कौन सा मार्केट है, Money Market, और दूसरा कौन सा जल्दी बताओ,
Capital.
Capital market. अब जरा ढंग से सुन लेना, ये Capital Market भी दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, इसलिए मैंने ये फ्लो चार्ट बनाया।
Primary, secondary.
Very good. एक होता है Primary Market और एक होता है Secondary Market, ठीक है ना। तो अभी हमने क्या कंप्लीट कर लिया, अपना Money Market हम करके आ रहे हैं, ठीक है, उसके अंदर उतना ही और कुछ नहीं है। तो आप मेरे से पूछो सर Money Market में क्या इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं, तो वो थे instruments, instruments of money market, ठीक है, और कुछ नहीं था Money Market में। बट सारा खेल पता है कहाँ है, सारा खेल यहाँ पे है बेटा, Capital Market के अंदर सारा खेल यहीं पे हो रहा है, ठीक है। Money Market में तो बहुत कम लोग इन्वेस्ट करते हैं, बहुत कम पैसा इन्वेस्ट होता है, सारा पैसा ज्यादातर पता है कहाँ इन्वेस्ट होता है, Capital Market के अंदर होता है।
अब ये Capital Market है क्या? पहले आप मुझे ये बता दो Money Market क्या था, फिर आपको कैपिटल अपने आप ही समझ में आ जाएगा। Money Market क्या था ये बता दो। बोलो बेटा बोलो, चुप।
Use of up to one year.
क्या
शॉर्ट टर्म के लिए था।
क्या शॉर्ट टर्म, क्या short term what?
short short Term funds के लिए था।
हाँ तो पूरा बोलो ना बेटा। बेटा ये वो मार्केट है जहां पे शॉर्ट टर्म फंड्स खरीदे और बेचे जाते हैं, ये तो बोलूंगा मैं, है ना, एक्सचेंज होते हैं शॉर्ट टर्म फंड्स। फिर एक और क्वेश्चन, शॉर्ट टर्म फंड्स क्या होते हैं? जिनका मैच्योरिटी पीरियड एक साल का होता है, एक साल के अंदर हमें वापस करने होते हैं, है ना। तो बेटा बचे दो टाइप के funds, medium term and long term funds. वो कहाँ ट्रेड होते हैं? वो ट्रेड होते हैं बेटा Capital Market में। अब आप मेरे से पूछो सर ये क्या चल रहा है, हमें तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। बेटा मैं कह रहा हूँ मान लो मेरी कुछ डे टू डे रिक्वायरमेंट्स है, मेरी कम मेरी भी कंपनी है, मान लो मेरे को वेजेस देनी है वर्कर्स को, ठीक। अब मुझे बताओ मेरे को वेजेस देने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है। अब आपको क्या लगता है अगर मेरे को वेजेस देने के लिए मार्केट से पैसा उठाना है कहीं से, ठीक है, कि मैं अपने वर्कर्स की वेजेस दे पाऊं, तो आपको क्या लगता है मेरे को लॉन्ग टर्म फंड्स उठाने चाहिए, ठीक है, पांच साल के लिए उठाने चाहिए या एक साल के टाइम पीरियड के लिए कम उठाने चाहिए, दो तीन महीने के लिए उठा लो, है ना, लेस देन वन ईयर ना।
एक साल।
तो बेटा वो जो रिक्वायरमेंट मेरी मीट करता है वो पता है मेरी Money Market करता है, इसलिए Money Market बना हुआ है।
हाँ भैया।
बहुत सारी ऐसी रिक्वायरमेंट होती है जहां पे आपको लंबे टाइम के लिए पैसा नहीं चाहिए, आपको थोड़े टाइम के लिए पैसा चाहिए, है ना। वो कहाँ से मीट कर लिया हमने बेटा? Money Market से। बट आपको पता है बिजनेस के अंदर ऐसी रिक्वायरमेंट भी होती है जहां पे पैसा हमें लॉन्ग टाइम के लिए चाहिए होता है। फॉर एग्जाम्पल मेरे को मशीनरी खरीदनी है, क्या खरीदनी है? मशीनरी। अब मशीनरी खरीदूंगा, वो मशीनरी मेरी कंपनी के अंदर कम से कम दस पंद्रह साल तो रखी रहेगी, कोई प्लांट लगवाना है फैक्ट्री के अंदर, है ना, एटलीस्ट दस पंद्रह साल तो होगा ना। तो बेटा वो पैसा मैं Money Market से नहीं उठाता, वो पैसा मैं कहाँ से उठाऊंगा बताओ? Capital Market से। तो Capital Market क्या है बेटा? Capital Market एक ऐसा मार्केट है जहां पे कौन से फंड्स ट्रेड होते हैं? Medium and long term funds, ठीक है। देखो क्या लिखा है मैंने, देखो भाई सामने देखो, it is the market for medium and long term funds. आपको जितना मैं लिखवा रहा हूं उससे एक वर्ड फालतू याद नहीं करना, पहले सुन लेना। तो it is the market for medium and long term funds, ये मार्केट है मीडियम और लॉन्ग टर्म फंड्स का, क्योंकि शॉर्ट टर्म फंड्स कहाँ ट्रेड होते हैं? शॉर्ट टर्म फंड्स ट्रेड होते हैं Money Market के अंदर। इतनी बात समझ में आई? अब आप मेरे से पूछो सर इसके अंदर क्या क्या आता है, ये भी कोई प्लेस है? तो मैं बोलूंगा बेटा प्लेस तो मत मानो, मैं दिखा दूंगा फिर भी आपको प्लेस दिखा दूंगा, बट आप इसको प्लेस नहीं मानो, ये भी लिंक ही है। बट इसके अंदर क्या क्या आता है बेटा? इसके अंदर आती हैं वो ऑर्गेनाइजेशंस, वो इंस्टीट्यूशंस और वो इंस्ट्रूमेंट्स भी जो किसमें डील करते हैं, बताओ भाई किसमें डील करते हैं? Medium term and long term funds के अंदर। समझ रहे हो हमारी बात को? तो इसके अंदर सारी ऑर्गेनाइजेशंस, सारे इंस्टीट्यूशंस, सारे इंस्ट्रूमेंट्स, इंस्ट्रूमेंट का सर एक नाम बताओ, तो बेटा इंस्ट्रूमेंट के मैं नीचे नाम दे रखे हैं, भी लिखवाऊंगा, पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। हाँ भाई, सारी ऑर्गेनाइजेशन, सारे इंस्टीट्यूशन, सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो किसमें डील करते हैं या क्या प्रोवाइड कराते हैं medium and long term funds. अब वो कॉमन इंस्ट्रूमेंट्स क्या है बेटा जिनसे आप ऑलरेडी परिचित हो? शेयर्स, Debentures, bonds, mutual funds में मैं बात करूंगा थोड़ी सी, mutual funds, P D that is public deposits बोलते हैं, ठीक है ना। ये सारे के सारे जो मैंने यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स लिखे हैं, जैसे Money Market के अंदर इंस्ट्रूमेंट्स पड़े थे, ये भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं, बट ये सारे generally medium term and long term funds के अंदर डील करते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है भाई। समझ रहे हो बातों को? अरे समझ में आ रहा है या ऐसे बोले जा रहा हूं मैं?
हाँ भैया।
थोड़ा बेटर रिस्पॉन्स दे दिया करो, पढ़ा पढ़ा के आपको मेरा गला बैठ चुका है, पता है आप लोगों को, आवाज पूरी मेरी चेंज हो गई है।
हाँ भैया ठीक है।
<laughs> जी वाश को देखो कैसे रिएक्शन दे रहा है। <clears throat> हाँ भाई ठीक है। तो अब जरा Capital Market मैंने बता दिया, बट अभी मैं प्राइमरी और सेकेंडरी में बाइफर्केशन करने से पहले जरा कुछ डिस्कशन कर लें इसके ऊपर, ठीक है ना, Capital Market पे। अब मेरी बात को जरा ढंग से सुनना। क्या आपने स्टॉक एक्सचेंजेस सुने? Stock Exchange वर्ड सुना है कभी लाइफ में? Stock Exchange, चलो शेयर मार्केट सुना है, Stock Exchange छोड़ो, शेयर मार्केट सुना है?
हाँ भैया।
सुना है, सबने सुना है, है ना। तो एक दो के नाम बताता हूं मैं। जैसे हमारी कंट्री के अंदर वैसे तेईस से लेके पच्चीस के बीच में है, ये अप डाउन होते रहते हैं, कभी कोई नया खुल जाता है, कभी कोई नहीं चल रहा तो वो बंद हो जाता है, बट बीस के अराउंड तो रहते ही रहते हैं, मैंने देखा है ऑन एन एवरेज। अब मैं कह रहा हूं बेटा, ये जो Stock Exchange है यही आपके लिए Capital Market है अभी के लिए, ध्यान रखना, अभी के लिए बोल रहा हूं मैं, ताकि आपको जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं वो समझ में आ जाए। जैसे for example Bombay stock exchange, जिसको हम बी एस ई बोलते हैं, जो मुंबई में बॉम्बे Stock Exchange, ठीक है। दिल्ली के अंदर नेशनल Stock Exchange, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है बेटा, यहाँ पे शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स कंपनीज के खरीदे और बेचे जाते हैं, ठीक है। या क्या ये Financial Market का पार्ट है? हाँ बेटा, क्योंकि यहाँ पे पैसा एक्सचेंज हो रहा है। एक बंदा जिसके पास ज्यादा पैसा है वो यहाँ पे शेयर्स खरीद रहा है, वो जो पैसा जिसने शेयर्स खरीदा वो पैसा किसके पास गया? कंपनी के पास। बेटा वो डेफिसिट यूनिट थी, उसके पास पैसा नहीं था, उसको प्रोडक्शन के लिए पैसा चाहिए था, समझ रहे हो बातों को। तो ये भी बेटा मार्केट है, किस कौन सा मार्केट है? Financial Market का ही पार्ट है। बट अभी आपके लिए Capital Market अगर आपको समझना है तो माइंड में अपने रखना है सिर्फ Stock Exchange, ठीक है। आगे जाके थोड़ी चेंज करा दूंगा बातें, अभी तक ये आपको समझ में आ जाए। अब मैं कह रहा हूं बेटा इसके क्या क्या फीचर्स हैं, ये जो Capital Market है बेटा, पहला है आपको ऑलरेडी पता है, इसमें कोई नई बात नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि ये लिंक है। क्या है ये बताओ भाई, आवाज नहीं आ रही, क्या है ये बताओ?
लिंक।
लिंक किसके बीच में? वही सेवर्स और बोरोवर्स के बीच में। बस हल्का सा मैंने देखो चेंज कर दिया। आज मैं सेवर्स एंड बोरोवर्स नहीं बोल रहा हूं उनको, मैं क्या बोल रहा हूँ, आपने मेरे को, हाँ अपॉर्चुनिटीज, वेरी गुड।
इन्वेस्टर और इन्वेस्टमेंट।
आज मैं बोल रहा हूँ उनको इन्वेस्टर्स जिसके पास सरप्लस फंड है Very good.
और
और जिस कंपनी को वो पैसा दे रहा है, जिसके शेयर्स खरीद रहा है, वो तो एक अपॉर्चुनिटी है उसके लिए, है ना। तो बेटा वो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है। तो capital market is a link between investors, ठीक है ना, विद इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। ये लिंक करता है किसको? इन्वेस्टर्स को इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी से। क्या मतलब? That is transfers monies, किससे किससे लेता है? इन्वेस्टर से पैसा लिया, ठीक है, to the person who are in need of money. वो पर्सन कौन है? वो पर्सन है कंपनी, ठीक है। तो पहले फीचर तो हमें समझ में आ गया, बहुत देर से ये बात कर रहे हैं, हमें तो पता ही है, है ना। तो it is a link between investors and investment opportunities. कभी भी मत बोलना कि Financial Market प्लेस होता है। कोई भी पूछे what is financial market, it is a link between savers and borrowers, investment and investment opportunities, surplus units and deficit unit, नाम कुछ भी दे दो, काम सेम है, ठीक है। आगे चलते हैं। बताओ भाई, ये आपको पता है नहीं पता? ये भी पता है हमें, है ना। किसमें डील करता है? Medium term and long term. मैंने सिर्फ लॉन्ग टर्म लिख रखा है बट इंक्लूडिंग बोथ है ये, है ना। शॉर्ट टर्म के बाद जितने भी फंड्स आते हैं, एक साल से ज्यादा जितने भी हो गए, वो कहाँ चले जाएंगे? वो Capital Market के अंदर चले जाएंगे। तो deals in long term funds या long term investments. Capital market क्या करता है बेटा? प्रोवाइड करता है फंड्स, किस लिए? मीडियम एंड लॉन्ग टर्म काम के लिए, जितनी भी एक्टिविटीज होनी है, मशीनरी खरीदना है, लैंड खरीदना है, वो सारा का सारा पैसा कंपनीज कहाँ से लेती हैं? Capital Market से लेती हैं, ठीक है। एक बात और बता दूं, नेक्स्ट जो लिखी है बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आगे आपसे पूछूंगा इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक में आपसे पूछूंगा, ध्यान रखना, पूछूंगा जरूर। बट थर्ड पॉइंट है इंटरमीडियरीज। अब आप बोलोगे सर ये क्या मतलब है? अगर बेटा मेरे को मेरे को किसी कंपनी के शेयर खरीदने हैं, पहले आप मुझे बताओ ये शेयर्स कहाँ ट्रेड हो रहे हैं, Money Market में या Capital Market में? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ shares.
Capital market.
Very good, very very good,
Capital market.
Capital market.
very good. कहाँ ट्रेड हो रहे हैं? Capital Market के अंदर ट्रेड हो रहे हैं। तो क्या मैं सीधा कंपनी से खरीद लूंगा जाके? बेटा कम इतनी मेरी औकात ही नहीं है कि कंपनी के पास पहुंच पाऊं बेटा।
नहीं।
तो पता है मेरी कितनी औकात है? मेरी औकात है कि मैं सिर्फ पता है किससे डील कर सकता हूँ, ब्रोकर्स से, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये कौन सी बात हुई, ब्रोकर्स को आप बीच में इन्वॉल्व करोगे तो वो अपना कमीशन ले, आप शेयर्स खरीद रहे हो ब्रोकर्स के थ्रू, वो अपना बीच में कमीशन लेंगे, बेटा लेंगे, ठीक है। अब ढंग सुनना, ये बात पता है किसने कंपलसरी कर रखी है? सामने देखो लिखता हूँ, ये बात बेटा, ये बात पता है किसने कंपलसरी कर रखी है बेटा? SEBI ने। आगे पूछूंगा आपसे, ध्यान रखना। अब आप पूछो सर ये SEBI कौन है, तो बेटा Security Exchange Board of India, इसके अंदर पढ़ना है, इस चैप्टर के अंदर SEBI आपको पढ़ना है। Security Exchange Board of India ने बेटा कंपलसरी कर रखा है, विदाउट ब्रोकर्स, विदाउट इंटरमीडियरीज आप एक ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते Stock Exchange के अंदर, कैपिटल मार्केट के अंदर। Stock Exchange Capital Market आपके लिए अभी एक ही बात है, एक ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। अब आप बोलो सर ये तो बहुत नाइंसाफी है, हमारा तो और पैसा लगता है, तो बेटा लगता है, तो ऐसा क्यों कर रखा है बताओ भाई, ऐसा क्यों कर रखा है? आपको क्या लगता है कि ऐसा किस लिए किया गया होगा Stock Exchange के अंदर कि इंटरमीडिएरीज को बेटा यूज करना कंपलसरी ही है। विदाउट ब्रोकर, पता है ट्रेडिंग का प्रोसीजर ही होता है, सबसे पहले हमें एक ब्रोकर को सिलेक्ट करना पड़ता है जो हमारे बिहाफ पे शेयर्स को खरीदेगा बेचेगा। ऐसा इसलिए कर रखा है बेटा, जितने भी ब्रोकर्स हैं ना उन्होंने ही आज तक Stock Exchange चलाया है। अगर SEBI पता है क्या करता, SEBI उनको खत्म कर देता, बोलता कि बेटा जितने भी इन्वेस्टर्स डायरेक्ट कंपनी से खरीद सकते हैं, बेटा बंद है सारे Stock Exchange. तो उनकी ग्रोथ के लिए, ताकि वो जो ब्रोकर्स हैं वो ग्रो और डेवलप करे, ठीक है, ऐसा नहीं हो कि मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट आ जाए, ठीक है, इस वजह से ऐसा कर रखा है। It is mandatory for every investor to select a broker. Broker के बिना कोई ट्रांजैक्शन नहीं हो सकती है, माइंड में डाल लेना बात आपने, ठीक है। आगे ट्रेडिंग प्रोसीजर के अंदर बताऊंगा ये बात, ठीक है, और SEBI जब पढ़ाऊंगा तो भी बताऊंगा ये बात मैं, दो जगह और आएंगी ये बात, ध्यान रखना, SEBI में और ट्रेडिंग प्रोसीजर के अंदर। हाँ भाई जल्दी फीचर्स बताओ। पहला फीचर लिंक है, किसके बीच में लिंक है बताना? इन्वेस्टर एंड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज के बीच में। किस में डील करता है? Medium term and long term funds में।
Hong Kong.
Very good. किसको यूज करता है ये? इंटरमीडियरीज को। Capital market make use of intermediaries.
Intermediaries.
Make use का मतलब स्पेशली लिख रखा है कि विदाउट इंटरमीडियरीज कोई ट्रांजेक्शन नहीं हो सकती, लाइक ब्रोकर्स, है ना। अब आप सोच रहे हो सर एक और एग्जांपल लिखा है डिपॉजिटरीज, ये क्या होती है? अभी का टॉपिक नहीं, बाद का टॉपिक है, जब मैं क्या पढ़ाऊंगा ट्रेडिंग प्रोसीजर ही वहीं का टॉपिक है, ठीक है, सुन लो, ये भी एक इंटरमीडियरी होती है। उसके बाद बेटा अगर हम बात करते हैं तो सर क्या यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं? हाँ हैं। किसने लेट डाउन कर रखे हैं? कौन है बेटा अथॉरिटी जिसने शेयर मार्केट के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं? उस रूल्स एंड रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग ही काम होगा। अगर कोई वायलेट करेगा उस पर पेनल्टीज लगेंगी। वो पेनल्टीज किस तरीके से लगती हैं वो सारी बातें आगे दे रखी हैं, आऊंगा मैं उस पर, बट अभी सिर्फ आपको फीचर्स पढ़ा रहा हूँ। बेटा वो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए किसने, जल्दी बताओ। SEBI ने। किसने?
SEBI ने।
SEBI ने।
SEBI.
अरे यार अभी एक मूवी आई थी रिसेंटली, तुम्हें ध्यान है इधर? उसकी थी सैफ अली खान की। अरे यार उस पे आई थी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे, बाजार। हाँ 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 सुनो बेटा, एक मूवी आई थी, अगर आपको पास टाइम हो भाई तो देख सकते हो। उसके अंदर SEBI का और शेयर मार्केट का पूरा रोल दिखा, बहुत ही बढ़िया मूवी है। जिसने देख ली, जो मैं बातें कर रहा हूँ उसको अपने आप ही समझ में आ जाएंगे, प्रैक्टिकली समझ में आ जाएंगे, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। टाइम मिले तो देख लेना, अच्छी मूवी है। अब मैं कह रहा हूँ बेटा कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं SEBI ने Stock Exchange के लिए, Capital Market के लिए। अगर वायलेट करोगे, उसको फॉलो नहीं करोगे तो पेनल्टीज आप पे लगेंगी, इवन ब्रोकर्स पे भी लगती है, कंपनीज पे भी लगती है, इन्वेस्टर्स पे भी लगती है, ये बात ध्यान रखना। बेटा जेल भी हो जाती है, ठीक है ना, क्रिमिनलाइज कर रखा है पूरे इसको, आगे आएगा टॉपिक बताऊंगा, ठीक है। अभी सिर्फ फीचर्स बता रहा हूँ ताकि आपके माइंड में थोड़ी सी इमेज बन जाए। हाँ भाई एक लास्ट बात और है, अब मैंने आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाई हुई है तो मेरे को लगता है आप लोग आप लोगों को बताना चाहिए मेरे को ये बेटा मैंने लिख रखा है फिफ्थ पे कैपिटल फॉर्मेशन, थोड़ा सा बताऊंगा फिर आप मेरी हेल्प करना। मैं कह रहा हूं बेटा जो शेयर मार्केट है, ये Stock Exchange या Capital Market, ये हेल्प करता है हमारी इकोनॉमी के अंदर, कंट्री के अंदर कैपिटल फॉर्मेशन में। बताओ इस बात का क्या मतलब है? देखते हैं भाई कौन है जो तमीज में पढ़ रहा है। बोलो बेटा बोलो, चुप क्यों हो? तुम ही बोल दो कुछ। एक आया कुछ आंसर, देखें भाई। अरे नहीं युवराज, नहीं नहीं नहीं, सप्लाई ऑफ मनी की कोई बात नहीं है यहाँ पे। अगर आप बात करो नेशनल इनकम की तो मैं बात भी करूं। हाँ भाई कोई है जो मेरे को बताए? अच्छा सब छोड़ो, मेरे को कैपिटल फॉर्मेशन ही समझा दो, what is capital formation ये बता दो बस। ये कैपिटल फॉर्मेशन होता है, कैपिटल गेन होता है? रिवा, एसेट की वैल्यू का बढ़ जाना क्या कैपिटल फॉर्मेशन होता है या कैपिटल गेन होता है, ये बता दो मुझे।
Gain.
तो मैं उधर मैंने क्या लिख रखा है, अभी तक आप लोगों को कैपिटल गेन और कैपिटल फॉर्मेशन में डिफरेंस ही नहीं याद हुआ, इतनी सारी कम से सत्तर प्रिकॉशन कराई थी। बोलो बेटा कोई है यहाँ पे? हाँ भाई रितीश रावत, राधिका, कैपिटल फॉर्मेशन। अरे ये तो नॉर्मल टॉपिक है, कैपिटल फॉर्मेशन पढ़ा नहीं है क्या? Private final consumption expenditure, government final consumption expenditure, third क्या था? Gross domestic fixed.
Production of goods and
हाँ
Investment.
correct. Now what is investments? Very good, very very good. बेटा कैपिटल फॉर्मेशन और कैपिटल गेन दो चीजें होती हैं। मैं कैपिटल गेन की बात नहीं कर रहा, कैपिटल फॉर्मेशन की बात कर रहा हूँ। जरा ढंग से सुनना, कैपिटल गेन का मतलब क्या है। कैपिटल गेन का मतलब है बेटा एसेट्स का क्रिएट होना, एसेट का क्रिएट होना। मैं कह रहा हूं मैंने एक मशीनरी ली, मान लो ऐसा होता नहीं जैसे मैं बता रहा हूँ, बट फिर भी मैंने एक मशीनरी ली है, ठीक है ना। मैंने बेटा ये दस लाख रुपए में मशीनरी ली, सुन लेना पूरी बात, दस लाख रुपए में मशीनरी ली, ठीक है। मैंने अपने पास इसको दो साल रखा, मान लो डेप्रिशिएट नहीं हो रही है, ये एप्रिशिएट हो रही है, ठीक है। और इसी मशीनरी को बेटा मैंने दो साल बाद पता है कितने का बेच दिया, मैंने इसको पंद्रह लाख का बेच दिया, ठीक है। अब पता है ये जो इसके अंदर पांच लाख एडिशन हुए हैं, पांच लाख, ये होता है कैपिटल गेन। क्या होता है ये? Capital gain. जरा ढंग से सुन लेना बातों को।
ठीक है, कैपिटल गेन। कैपिटल गेन का हमारी इकोनॉमी में कोई फायदा नहीं होता, कोई भी फायदा नहीं होता। सर क्यों नहीं होता कोई भी फायदा? देखो पांच लाख का तो फायदा हो रहा है बेटा, पांच लाख का पैसे का फायदा हो रहा है। मुझे बताओ क्या मशीनरी क्रिएट हुई? नहीं क्रिएट हुई। ये मशीनरी पहले भी देखो उतनी ही थी और ये मशीनरी आज भी उतनी है। तो सर हमें फायदा कब होता है इकोनॉमी के अंदर? बेटा फायदा देखो कब होता है, यह है दस लाख की मशीनरी, ठीक है, दस लाख की मशीनरी मैंने ड्यूरिंग the year एक पांच लाख की मशीनरी और खरीदी। बताओ भाई पांच लाख की मशीनरी, देखो ये रही एक और, एक और खरीद ली। आज मेरे पास बेटा मशीनरी हो गई है, देखो पहले इतनी थी, आज उसके साथ एक मशीनरी और आ गई है, ठीक है। ये पता है क्या है? ये है कैपिटल फॉर्मेशन बेटा, एसेट का क्रिएट होना, एसेट का creation is known as capital formation. Sir इससे क्या फायदा होता है बेटा? इससे इकोनॉमी के अंदर गुड्स और सर्विसेज का फ्लो होता है, ये फायदा होता है। तो अब सोच रहे हो सर तो ये Capital Market जो आप पढ़ा रही हो ये कैसे हेल्प करता है कैपिटल फॉर्मेशन पे? बेटा कंपनी को मुझे बताओ लॉन्ग टर्म फंड्स किस लिए चाहिए? आंसर करो जल्दी से, लॉन्ग टर्म फंड्स किस लिए चाहिए होंगे मुझे बताओ? वेजेस देने के लिए? जल्दी बताओ, वेजेस देने के लिए। लॉन्ग टर्म फंड्स किस लिए चाहिए?
Fixed capital.
खरीदने के लिए। Very very good, fixed assets खरीदने के लिए, लैंड खरीदने के लिए, मशीनरी खरीदने के लिए, प्लांट सेटअप करने के लिए, ठीक है। और जब भी ये सारी एसेट्स कंपनी खरीदेगी बेटा, हमारी कंट्री के अंदर कैपिटल फॉर्म होगी, गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो होगा, हमारी कंट्री और ग्रो करेगी। ये सारी बातें मैं आपको बता चुका हूं। तो यानी Stock Exchange एक चीज में हेल्प कर रहा है हमारी हमारी कंट्री की, इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। It helps in capital formation. किसमें हेल्प करता है बताओ भैया? कैपिटल फॉर्मेशन में। तो Capital Market के पांच फीचर टिप्स पे हुए, हाँ या ना में जवाब दो। पहला है लिंक बिटवीन, लिंक बिटवीन बोलो जल्दी, link between,
Investor and investment opportunity.
Investors and investment opportunities.
very very good. उसके बाद डील्स इन, जल्दी,
Deal in long term investment.
Long term investments.
Long term investment.
Very good. ऐसी याद करते चलो जाओ, ये पूरा चैप्टर खत्म है, सारी चीजें टिप्स पे करा दूंगा मैं। उसके बाद उसके बाद तीसरा किसका यूज करता है?
Intermediary.
Intermediate, compulsory है, कंपलसरी, कोई ऑप्शन नहीं है। उसके बाद किसके अंदर काम करता है? Rules and regulations, जो किसने बनाया है,
Rules and regulation.
Regulations.
जो किसने बनाया है?
SEBI.
SEBI.
SEBI ने, Security Exchange Board of India.
B.
उसके बाद किसमें Help और करता है ये?
India.
Capital,
Capital formation.
Capital formation.
Formation.
Capital formation में। समझ में आ गई बात? कैपिटल फॉर्मेशन का पूरा मतलब भी बताया मैंने अभी आपको यहाँ। आगे चले, हाँ या ना में जवाब दो।
हाँ।
हाँ भैया।
Very good.
अब बोलो बेटा ये Capital Market जो है ये कितने पार्ट में फर्दर डिवाइडेड है, जो पहले मैंने आपको बताया था, जल्दी बताओ।
Two parts.
दो भैया।
That is primary market और Secondary Market, ठीक है ना।
सेकंड।
पहले मैं हल्का सा इसका इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, फिर एग्जांपल से समझाऊंगा तभी समझ में आएंगे, ठीक है। मैं कह रहा हूं बेटा Primary Market है न्यू इशू मार्केट, ठीक है, समझाऊंगा न्यू इशू मार्केट होता क्या है। और सेकंड Secondary Market है ऑलरेडी इशूड सिक्योरिटीज का मार्केट। कि सर आप ये क्या बोल रहे हो, अब सुनो मेरी बात। मैं कह रहा हूं बेटा अगर मैं गाड़ी खरीद के ला रहा हूं एक शोरूम से, बताओ नई गाड़ी है पुरानी गाड़ी है? नई गाड़ी,
नहीं।
नहीं।
Very good, primary market. आज मेरे पास गाड़ी आ गई, वो गाड़ी मेरे से हैदर ने खरीद ली। <clears throat> बताओ मेरी गाड़ी नई थी पुरानी है? अब
पुरानी।
पुरानी।
पुरानी हो गई, सेकंड हैंड हो गई ना, कौन सी हो गई? Second hand, that is secondary market. अब सेम बात, गाड़ी हटा दो, शेयर्स ले आओ। कंपनी ने पहली बार शेयर्स इशू करे हैं, पहली बार आया है किसी कंपनी के शेयर्स, फर्स्ट टाइम मैंने खरीद लिए, Primary market है वो।
Primary market.
आज वो मेरे पास आ गए, मैं हैदर को बेचता हूँ, हैदर जीवांश को बेचता है, जीवांश अंशिका को सेल करता है, अंशिका राधिका को सेल करती है। ये जो चल रहा है हमारे ऑलरेडी इशूड जो शेयर्स थे, हम आपस में खरीद बेच रहे हैं, खरीद बेच रहे हैं। क्यों? क्योंकि कभी उसके प्राइस बढ़ जाते हैं, कभी उसके प्राइस कम हो जाते हैं, ऐसे होता रहता है, है ना। ये कौन सा मार्केट है हमने जो आपस में क्रिएट कर लिया है, बताओ भाई? Secondary market.
Secondary market.
कौन सा Market है? ये Secondary Market है।
जी।
समझ रहे हो बात को, है ना। तो primary market is a market for, ठीक है ना, न्यू सिक्योरिटीज। बेटा नई, बिल्कुल बेटा नई नई सिक्योरिटीज भाप निकल रही है, बिल्कुल ताजी ताजी सिक्योरिटीज एकदम, ठीक है। कौन सा मार्केट है? Primary market. पुरानी हो गई है सिक्योरिटीज, आपस में खरीद बेच रहे हैं उसको, कौन सा? सेकेंडरी, ठीक है। आओ भाई सबसे पहले Primary Market पर जाओ। क्या Primary Market का नाम ही है न्यू इशू मार्केट? देख लो Primary Market का नाम ही क्या है? न्यू इशू मार्केट, ठीक। अब देखो क्या लिखा है मैंने इसके अंदर, primary market is the market in which securities are sold for the for the first time. आज से पहले नहीं आई सिक्योरिटीज, वो पहली बार आए हैं। That is new securities are issued by the company, company new securities issue करती है। क्या सर इसको कुछ और भी बोला जाता है? हाँ बेटा, इसको I P O बोला जाता है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। क्या बोला जाता है बोलो भाई?
I P O.
Initial public offering.
Initial public offering बोला जाता है। अगर कोई भी कंपनीज अपने shares for the first time लेके आ रही है मार्केट के अंदर, तो उसको I P O बोला जाता है, I P O, initial public offering, ठीक है। सर क्या अभी रिसेंटली थोड़े टाइम पहले किसी कंपनी ने ऐसा करा है? I R C T C ने करा है। I R C T C किसी को पता है I R C T C क्या है?
हाँ भाई, किसी को पता है I R C T C क्या है? अगर तुम्हें नहीं पता हुआ तो तुम दिक्कत में आ जाओगे। माइक ऑन करके बोलो, माइक ऑन करो, एक सेकंड रुक जाना, टाइम नहीं टाइम नहीं बचा, चार मिनट रह रहे हैं, जल्दी। मैं नहीं बोलूंगा कुछ भी, मैं तो इतनी देर से बोल ही रहा हूँ, मेरे तो गला बैठ गया बोल बोल के। वो बोलो तो बताओ तो, इनको नहीं पता ना। माइक ऑन करो जल्दी।
I R C T C का डिपार्टमेंट रेलवेज में भी होता है।
हाँ होता तो है, रेलवे से रिलेटेड है। Indian Railways Catering Tourism Corporation. जितना भी रेलवेज के अंदर जो केटरिंग वगैरह होती है, खाना वगैरह बनता है सारी, वो कौन हैंडल करता है? I R C T C. ये बात ध्यान रखना, ठीक है। तो इसका बेटा वो आया था, I P O आया था। I P O क्या होता है? इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। पहली बार, ठीक है, कंपनी क्या लेके आ रही थी? कॉर्पोरेशन है, पहली बार अपना अपने शेयर्स पब्लिक के लिए, जनरल पब्लिक खरीद सकती थी। जिसको भी मिला शेयर बेटा वो तो माला माल हो गया, ठीक है। मान लो कंपनी ने सौ रुपए का इशू करा, तो इतना सबको पक्का पता था कि इसके शेयर्स के प्राइस बढ़ने हैं। अब पता है ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया। आप पढ़ते हो कंपनीज के अंदर ओवर सब्सक्रिप्शन, जितने शेयर्स इनके पास जो एप्लीकेशन आ गई ओवर सब्सक्राइब्ड हो गई थी। अब पता नहीं प्रो राटा अलॉटमेंट करी होगी इन लोगों ने, प्रोपोर्शनेट अलॉटमेंट करी होगी जैसे भी, बट जिसने जिसके बाद भी शेयर्स आए वो अच्छा खासा उसने प्रॉफिट अर्न करना, डबल ट्रिपल अर्न करा उसने प्रॉफिट। सर्च करना इसके बारे में, समझ जाओगे क्या कह रहा हूँ, ठीक है भाई। ऐसे सी सी डी का भी आया था दो तीन साल पहले, जो मेरे को पता है। हाँ भाई, तो मैं कह रहा हूँ बेटा इसको I P O ही बोलता है। अगर company for the first time market के अंदर शेयर लेके आ रही है, that is I P O, initial public offering, ठीक है। Shares of the companies are offered to the general public for the first time, ठीक है। आपस में तो लोगों ने खरीदी रखे हैं जो उन कंपनी के मालिक वगैरह हैं, बट हम जनरल पब्लिक को भी क्या करते हैं, उसका हिस्सेदार बनाते हैं। हिस्सेदार को क्या बोलते हैं? शेयर होल्डर्स, ठीक है। तो जनरल पब्लिक के लिए जब हम शेयर्स को पहली बार मार्केट के अंदर ओपन करते हैं, that is I P O, initial public offering. इतनी बात समझ में आई? <clears throat> आगे नहीं चल रहे। आज बताओ हमने कौन सा स्टार्ट करा है? Capital Market start करा है। Capital market medium term and long term funds का मार्केट है, ठीक है। तो इसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन, इंस्टीट्यूशंस और इंस्ट्रूमेंट्स सारे के सारे आते हैं, जिसके अंदर medium term and long term funds में डील होती है, है ना। इसके इंस्ट्रूमेंट्स बता दिए, shares, bond, debenture, mutual funds etcetera, ठीक है। म्यूचुअल फंड्स क्या होता है डिस्कशन करूंगा चैप्टर के एंड में। उसके बाद बेटा फीचर्स क्या आते हैं, मैंने बताया था लिंक है between investors and investment opportunities. किसमें डील करता है? Medium term and long term funds में। किसका यूज करता है? इंटरमीडिएट्स का। रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर काम करता है और किसमें हेल्प करता है? कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर, ठीक है। क्लासिफिकेशन करें तो बेटा दो पार्ट में डिवाइडेड है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी कौन सा मार्केट है? Market for The securities which are issued for the first time, that is new issue securities, है ना, जिसको हम I P O ही बोलते हैं, initial public offering, that is shares of the companies are offered to the general public for the first time. Secondary market already issued securities का मार्केट, जो हमने पहले से मार्केट के अंदर इशू कर रखी है, सेकंड हैंड सिक्योरिटीज। क्लियर? तो यहीं तक रखते हैं आज की क्लास, ठीक है। कल की क्लास का स्केड्यूल आ जाएगा, सेम ही रहेगा। नौ बजे मिलते हैं, नौ पाँच नौ पाँच नौ दस तक मिलते हैं इकोनॉमिक्स की क्लास के अंदर। चलो भाई बाय, नमस्ते बेटा,
भैया नमस्ते।
नमस्ते।
नमस्ते। नोट्स कौन से सेंड करना है जीवांश?
इसी चैप्टर के।
ठीक है कर देता हूँ,
भैया मुझे भी चाहिए थे इसी वाले।
ग्रुप में डाल देता हूँ, ले लेना,
ठीक है।
ठीक है।